इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mucoset AX syrup के बारे में। आज हम बात करेंगे कौन सी समस्या होने पर इस सिरप का यूज़ किया जाता है, इसको लेने के बाद कौन कौन से साइड इफेक्ट हो सकते हैं, किन लोगों को इसे नहीं लेना चाहिए और इसकी डोज किस प्रकार से लेनी चाहिए, पूरी और सही जानकारी आपको हिंदी में इस वीडियो में मिलने वाली है। सबसे पहले बात कर लेते हैं सिरप में यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इसके अंदर एम्ब्रोक्सोल, Guaiphenesin And Levosalbutamol होता है। बात कर लेते हैं सबसे पहले बहुत ज़रूरी सिरप के बारे में। तो जिन जो महिलाएं गर्भवती हैं या जो महिलाएं स्तनपान कराती हैं या कोई भी व्यक्ति इसको डॉक्टर की सलाह के बिना कभी भी इस्तेमाल ना करे, वरना आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। अब आपको बता देते हैं कि कौन-कौन सी समस्याओं में ये सिरप आराम देता है, कौन सी समस्याओं में इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर किसी को खांसी हो जाती है, सूखी खांसी हो जाती है तो भी इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। या आपको बलगम वाली खांसी हो जाती है, जकड़न जैसा रहता है गले के अंदर और छाती के अंदर, ऐसी खांसी हो जाती है, उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। या छाती में रक्त संचय हो जाता है, मतलब रक्त के थक्के बन जाते हैं छाती में, बहुत छाती भारी हो जाती है, तो ऐसी समस्या होने पर भी इस सिरप का यूज़ किया जाता है। या किसी को दमा भी है और उसको खांसी भी हो गई है, दमा की शिकायत है, खांसी भी साथ में है, तो ऐसी समस्या को ठीक करने के लिए भी सिरप का यूज़ किया जाता है। सांस से संबंधी कोई उनको रोग है और उनको खांसी हो गई है और सांस से संबंधी मतलब सांस भी उनका फूलता है, तो ऐसी समस्या होने पर भी ये सिरप काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। फेफड़े के विकार को ठीक करने के लिए, फेफड़े में कोई संक्रमण है उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का यूज़ किया जाता है। या तीव्र और जीर्ण ब्रोंकोपल्मोनरी रोग है तो असामान्य बलगम स्राव से जुड़ा हुआ होता है, ऐसी कोई भी समस्या है, पल्मोनरी की समस्या है कोई भी, तो उस समस्या को ठीक करने के लिए भी इस सिरप का यूज़ किया जाता है। बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप ही समाप्त हो जाते हैं। फिर भी अगर आपके साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा बिगड़ने लग जाएं, कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो हम आपको बता देते हैं, बहुत ज़्यादा आपको थकान महसूस होने लगे या पेट में कोई परेशानी होने लगे या अरिथमिया की प्रॉब्लम, हृदय की धड़कन बहुत ज़्यादा बढ़ जाए या उल्टी जैसा मन करने लगे या उल्टी होने लग जाए या आपको दस्त हो जाए, बहुत ज़्यादा चक्कर आने लगे, सर में बहुत तेज़ दर्द होने लगे इस दवाई को लेने के बाद, या स्किन में रैशेज़ की समस्या होने लगे या झटके लगने लगे शरीर में, हृदय गति बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, धक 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 आपका दिल करने लगे, या अपच की समस्या हो जाए, पेट बहुत ज़्यादा फूलने लगे, ऐसी चीज़ें बहुत ज़्यादा होने लग जाएँ, शरीर में बहुत ज़्यादा खुजली होने लगे, बहुत ज़्यादा पसीना आने लगे इस सिरप को लेने के बाद, तो आप समझ जाएँ कि ये दवाई आपको सूट नहीं कर रही है और अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें और सलाह लें और उनको बताएं कि सर हमको इस सिरप को लेने के बाद ये समस्या हो रही है। बात करें डोज़ की, तो डोज़ आपको ठीक वैसे ही लेना है जैसे आपके डॉक्टर ने बताया है, अपने मन मर्जी से डोज इसका ना लें, वरना आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। हम अपने चैनल पर सभी प्रकार की दवाइयों की जानकारी फ्री में हिंदी ऑफ हिंदी में लेकर आते रहते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट आपको जानकारी देते हैं। हम किसी कंपनी या ब्रांड से किसी भी दवाई का जानकारी देने के लिए कोई प्रमोशन चार्ज या पैसा नहीं लेते हैं, बिल्कुल फ्री में आपको जानकारी देते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you so much.